नमस्कार, हम देख रहे हैं कक्षा दो यानी क्लास टू के लिए विद्याश्री हिंदी पाठ्य पुस्तिका। तो इसमें आज हम देखेंगे प्रथम पाठ, पहला लेसन, यानी कि मेरा प्रथम पाठ क्या है वो मैं यहाँ देखना चाहूँगी। तो पहला लेसन है मेरा सवेरा। सवेरा कविता जो है इसके रचनाकार हैं द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी। तो द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी द्वारा रचित ये सवेरा कविता जो है, इस कविता में कवि प्रातःकाल की सुबह के समय में होने वाली प्राकृतिक घटनाओं का वर्णन किए हैं। सुबह सूर्योदय होने पर क्या क्या प्रकृति में परिवर्तन होता है, वो कैसे होते हैं, वो उनका सुंदर और अच्छे शब्दों में वो वर्णन किए हैं। तो इनकी इस कविताओं में जो वो वर्णन किए हैं उसका विस्तृत अर्थ मैं बाद में देखूँगी। पहले इसके कुछ कठिन शब्दों को मैं देख लेती हूँ। आप देख रहे हैं मैं इस कविता के कुछ कठिन शब्दों को नोट की हूँ यहाँ पर। तो शब्दार्थ में आप इसे देखें, नोट करें और याद कर लें, स्मरण करें इसे। तो शब्दार्थ में पहला शब्द है उदय, निकलना, प्रकट होना, सुखदाई, सुख देने वाले, मणि, कीमती रत्न, पत्थर, घड़ियां, समय, क्षण, वक्त, उजियाली, रोशनी, उपवन, वाटिका, बगीचा, मंद, धीमी, कण, बहुत छोटा टुकड़ा, मनोहर, मन को हरने वाला, सुखद, सुख देने वाले, शीतल, ठंडी, पक्षी, चिड़िया। रचनाकार देख रहे हैं, मैं लिखती हूँ द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी। तो ये द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी द्वारा लिखित ये कविता है। इसके आपने कठिन शब्दों को देखा। अब मैं इसे पढ़ के आपको बता देती हूँ। आप देख रहे हैं यहाँ, और इसे आप शब्दार्थ और इस कविता दोनों को याद कर लें। पुनः मैं अगले भाग में इसके विस्तृत अर्थ को देखूँगी। तो ये कविता है, देख रहे हैं आप, उदय हुआ सूरज पूरब में, आसमान में छाई लाली, रही न रात न रहा अंधेरा, रही न चंदा की उजियाली, डाल डाल पर बैठे पक्षी चह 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 चहक रहे हैं, खिले फूल मुस्काई कलियां, सारे उपवन महक रहे हैं। हवा बह रही धीमी धीमी, शीतल मंद और सुखदाई, जाग रहे हैं खेत बागवन, पेड़ ले रहे हैं अंगड़ाई। कण कण पर बिखरे हैं मोती, कण कण बिखरी है मणियां, कितनी मनोहर कितनी सुंदर सुखद सुहानी ये घड़ियां। आप देख रहे हैं नीचे ब्लू कलर में यानी नीले रंगों में लिखा हुआ है रचनाकार का नाम द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी। तो इन कविता के कठिन शब्द और इस कविता को आप देख रहे हैं, इसे कविता को भी स्मरण करें और कठिन शब्द भी आप देख चुके हैं, उसे भी याद कर लें। धन्यवाद।